अगर आप लोग यहाँ पर इंडिया के अंदर चार जी बी रैम वाला Miui का कोई भी डिवाइस यूज़ करते हैं और आपके डिवाइस में जो है साइड बार देखने को नहीं मिलता है तो अब उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये आप देखोगे वीडियो टूल बॉक्स है, बट यहाँ पर आपको अब साइड बार का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। सिंपली आपको बस अपने सिक्योरिटी एप्लीकेशन को जो है अपडेट करना है। अभी मेरा जो सिक्योरिटी ऐप का वर्जन मैं दिखा दूँ, देखो सेवन पॉइंट टू पॉइंट वन है जो कि लेटेस्ट वर्जन यहाँ पर चल रहा है। बट ग्लोबल के अंदर एक और न्यू ए पी के का अपडेट यहाँ पर आ चुका है, जिसमें आपको चार जी बी रैम वाले के अंदर भी अगर आप लोग सेटिंग में जाओगे, स्पेशल फीचर में जाओगे, तो यहाँ पर जो है आपको जो है देखने को मिल जाएगा साइड बार। आपको बस ये वीडियो लास्ट तक देखना है और वीडियो को Like करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए अब शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे एक टेलीग्राम चैनल का लिंक देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको एक हमारा ये मेन टेलीग्राम चैनल है, इसका भी लिंक मिल जाएगा Technoble Amit के नाम से, यहाँ पर भी पीके दे दूंगा। और ये Xiaomi Miui App Updater, आप ध्यान से देख लीजिए, Xiaomi Miui App Updater के नाम से आपको ये टेलीग्राम चैनल देखने को मिलता है। और यहाँ पर जो आपको ये एपीके देखने को मिलेगा नए वाले सिक्योरिटी एप्लीकेशन का, जिसमें वर्जन है सेवन पॉइंट फोर पॉइंट जीरो। पहले क्या चल रहा था सेवन पॉइंट टू पॉइंट वन, अभी है सेवन पॉइंट फोर पॉइंट जीरो, जिसमें लिखा है कि साइड बार जो है यहाँ पर ऑफिशियली अवेलेबल हो गया फोर जी बी रैम वाले में, और चीज़ यहाँ पर फिक्स कर दी गई है और improved known issues and improve performance and optimization. तो हम इसको जो है फटाफट से जो अपडेट करेंगे। अपडेट साइज भी देख लीजिए, इकहत्तर पॉइंट तीन एम बी का अपडेट साइज यहाँ पर देखने को मिलता है। और सिंपली बस अपडेट के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है आपको थोड़ा नया लेआउट देखने को मिलने वाला है, जो कि काफ़ी यहाँ पर शानदार लगता है देखने में। तो हमारा ए पी के वो है वो इंस्टॉल हो चुका है, देख सकते हो सक्सेसफुली जो है यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। डन के ऊपर मैं क्लिक करूंगा, होम स्क्रीन के ऊपर आऊँगा और एक बार सिक्योरिटी एप्लीकेशन को भी ओपन करके मैं यहाँ पर देख लेता हूँ तो इसमें कुछ है कि नहीं है। तो यहाँ पर आपको बस ये जो थोड़े से आइकन है ना, ये बैटरी वाला, इसका थोड़ा सा अलग सा लेआउट देखने को मिलता है, बाकी वो सारी चीज़ें यहाँ पर सेम देखने को मिलती है। तो हमें एग्जिट करते हैं और उसके बाद जो हम सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर आते हैं और सेटिंग में आने के बाद जो है यहाँ पर स्पेशल फीचर में जाते हैं। और अब देखो यहाँ पर स्पेशल फीचर में पहले चार ऑप्शन आ रहे थे, अब यहाँ पर दो ही ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें फ्लोटिंग विंडो है और फ्लोटिंग विंडो में यहाँ पर आपको साइड बार लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। और ये देखो कितने आराम से स्मूथली तरीके से जो है यहाँ पर साइड बार जो है वर्क कर रहा है, आप देख सकते हो। ये चीज़ यहाँ पर फाइनली जो है वो आ चुकी है फोर जी बी रैम वाले डिवाइसेज में और ये ग्लोबल ए पी के है, कोई भी चाइना ए पी के देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। ऑलवेज शोज के ऊपर यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो आपके डिवाइस में शो हो जाएगा और कुछ इस तरह का आपको जो है यहाँ पर लेआउट भी दे देगा। मैं इसका एक स्क्रीनशॉट भी यहाँ पर ले लेता हूँ, तो आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है और इसको आप लोग जो है मूव भी कर सकते हो। ये देखो, ये जो है आपको मूव भी कर रहे हैं देखने को ऑप्शन मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास अब चार जी बी रैम है चाहे छः जी बी रैम है, क्योंकि Poco M four five G के अंदर यानी कि जो Poco M four Pro five G या Redmi Note eleven T five G, उनके अंदर हमें साइड बार का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। बट अब जो है उनके अंदर भी आप लोग इनेबल कर सकते हो और आपके डिवाइस में चार जी बी रैम है और आपके में पहले से देखने को नहीं मिलता था, तो अब आप लोग जो है आप साइड बार का यहाँ पर मज़ा ले सकते हो। जी हाँ दोस्तों, फाइनली जो है वो साइड बार आ चुका है और ये ऑफिशियल है दोस्तों। यहाँ पर कोई भी जो है आपको कुछ नहीं करना, बस आपको सिंपली बस एपीके को जो है अपडेट करना है ग्लोबल के अंदर नए यहाँ पर डिज़ाइन में। यहाँ पर आप देख सकते हो वीडियो ऐप्स वगैरह को भी रख सकते हो, साथ में जो यहाँ पर गेम्स वगैरह को भी आप लोग रख सकते हो। ये चीज़ नया आपको लेआउट देखने को मिलता है और कोई भी लैग वगैरह नहीं है। ये चीज़ मुझे काफ़ी बढ़िया लगी और काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है। आप ये देखो कितना यहाँ पर बढ़िया तरीके से जो है वर्क कर रहा है। अब मैं इसको इधर शिफ्ट कर देता हूँ, इधर से ओपन करूँगा तो ये यहाँ से भी ओपन हो जाता है। ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। तो काफ़ी स्मूथली यहाँ पर वर्क कर रहा है, कोई भी लैग वगैरह देखने को नहीं मिलता है। मुझे तो ये काफ़ी बढ़िया लगा। और स्कैनिंग वगैरह का आप लोग देख लो, चाहे क्लीनर का यहाँ पर लेआउट देख लो, ये सब कुछ यहाँ पर पहले जैसा ही देखने को मिलता है। बट ये थोड़ा सा पीछे जो लाइटिंग देख रहे हो ना, ये काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रही है अपडेट करने के बाद। ऑप्टिमाइजेशन पर क्लिक करेंगे तो आप देखो जरा ब्लू कलर की जो लाइट जलती है ना बैकग्राउंड में, वो काफ़ी ज़्यादा मस्त लगती है। तो अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देख लिया ना तो Like जरूर करिए और चैनल को भी Subscribe कर लीजिए। और बस इतना ही था। उम्मीद है कि आपको यहाँ पर वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि ये जो एप्लीकेशन को जो आप अपडेट कर लोगे सिक्योरिटी एप्लीकेशन को, तो आपको फाइनली जो है वो साइड बार यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। फटाफट से जो है यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ओपन करिए और हमारे इस टेलीग्राम चैनल पर आ जाइए, Xiaomi Miui App Updater, आपको ये एप्लीकेशन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा सिक्योरिटी ऐप का 7.4.0, और आप लोग 4GB RAM वाले में यहाँ पर साइड बार का जो है मजा ले पाओगे। वीडियो को Like करिएगा, चैनल को भी Subscribe कर लीजिएगा। जय हिंद।